हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? I hope कि आप सभी बहुत अच्छे हो गए एंड आपके जो अच्छे प्लेटफॉर्म पे चल रही होगी, राइट है? श्योर हो? चलो, तो आज का आप सभी का welcome है आपके प्यारे से एजुकेशन के प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है jr college. तो आप सभी का मोस्ट मोस्ट welcome है बच्चों। जैसे कि बात करें आज लेक्चर्स की, तो आज का लेक्चर्स उन बच्चों के लिए है जो बच्चों इलेवेंथ स्टैंडर्ड में है और जिनको आज क्या करना है, न्यू चैप्टर स्टार्ट करना है जिसका नाम है subsidiary books. किसका नाम है? Subsidiary books. जिसको करना subsidiary books is the बहुत टफेस्ट टफेस्ट है, बट अगर मैं कराऊंगा आप समझोगे तो इज द बहुत ही बहुत ही इजीएस्ट है। ओके, तो टफेस्ट पे जाना नहीं है आपको, इजीएस्ट पे जाना है। एंड आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है मैं आपको वो पढ़ाऊंगा, बाकी जो कचरा है फालतू है मैं आपको पढ़ाऊंगा ही नहीं। तो जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है मैं वो क्या करूंगा, आपको यहाँ पे पढ़ाने वाला हूँ और आपको समझाने वाला हूँ कि सब्सिडरी बुक कैसे बनाया जाता है। सिंपल है। अब यहाँ पे क्या हुआ, लेक्चर नंबर वन है, इंस्टा आईडी सूरज हंड्रेड करके कुछ भी डाउट्स कुछ भी मैसेज हो तो आप इंस्टा आईडी मुझे मैसेज करके पूछ सकते हो, इस आपको मैं वहां पे सॉल्यूशन दे दूंगा। ठीक है, सिंपल है, लॉजिक समझ रहे हो। चलिए, जैसे कि बात करें मीनिंग बोले कि तो मीनिंग आप सीधी सी बात है, जिन बच्चों ने जनरल किया होगा, मेरा लेजर किया होगा जो मैंने कराया है, तो उनके लिए ये चैप्टर बहुत ईजी है। वो चैप्टर हलवा है, ये चैप्टर क्या है, हलवा है। अगर आपने वो सब अच्छे से किया होगा और आपको जनरल और लेजर प्रिपेयर करने आता है तो, तो बात करें मीनिंग्स की, तो a small business may be able to record all transaction in a single journal, but as the business expand the member of transaction become so large that the journal is required to be subdivided into specific journals which are called subsidiary books. मतलब क्या, आप जनरल प्रिपेयर करते हो, लेजर प्रिपेयर करते हो, वो क्या हो जाता है, बहुत लंबा तो चलता है स्टेप उसके हर अकाउंट सिंपल सिंपल बनाना मतलब क्या एक लंबा प्रोसेस है। मगर यहाँ पे क्या है, कैश। अब जितने भी लेन देन आप कैश से कर रहे हो, जितने भी लेन देन आप कैश से कर रहे हो, आपके पास कितना कैश आ रहा है और कितना कैश जा रहा है, बस आपको उसका रिकॉर्ड करना है। समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूं कि जितना आपके पास से कैश आ रहा है, जितना आपके पास से कैश जा रहा है, आपको बस उसको ही रिकॉर्ड करना है, बाकी कुछ भी रिकॉर्ड करना है क्या नहीं रिकॉर्ड करना है। सिंपल है। तो जितना ट्रांजेक्शन आपके कैश से हो रहा है उसको आपको सब्सिडरी बुक में क्या करना है, रिकॉर्ड करना है। ठीक है, अब सब्सिडरी बुक्स मतलब क्या है, जो आज हम लोग आज के वीडियो में करने वाले हैं वो है सिंपल, क्या है, सिंपल, सिंपल कैश बुक। हम लोग जो आज के चैप्टर में करने वाले, आज के वीडियो में जो करने वाले वो है सिंपल कैश बुक। और आपको क्वेश्चन दिया रहेगा, अगर क्वेश्चन में आपको बोला गया रहेगा कि सिंपल कैश बुक आपको प्रिपेयर करना है, तो आप किस तरीके से सिंपल कैश बुक प्रिपेयर करते हो। सिंपल है। चलिए।
अब सिंपल कैश बुक बनाने के लिए, सिंपल कैश बुक बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये टाइप के फॉर्मेट बनाना पड़ेगा। ये सिंपल कैश बुक का फॉर्मेट है, सिंपल कैश बुक का फॉर्मेट है। एक होता है डबल कैश बुक का फॉर्मेट। तो सिंपल में ऐसा है, डबल में क्या हो जाएगा, जहां पे अमाउंट है वहां पे क्या हो जाएगा, एक बैंक अमाउंट और एक कैश अमाउंट हो जाएगा, एक बैंक अमाउंट और एक कैश अमाउंट। मतलब कि जो बैंक से जा रहा है और जो कैश से जा रहा है उसका आपको रिकॉर्ड करना है, वो डबल में होता है। बट हम लोग आज जो वीडियो में करने वाले हैं वो सिंगल है। अब मैं आपको एक एक सम कराऊंगा तो आपके क्या जो डाउट्स है ना वो धीरे धीरे क्लियर हो जाएंगे। बट अगर मैं एक ही वीडियो में सब कुछ करा दूंगा तो आप क्या हो जाओगे, कंफ्यूजन हो जाओगे। इसके लिए मेरा सेपरेट सेपरेट कराने का मन था और मैं उस तरीके से करा रहा हूँ, तो please understanding my video, okay. चलिए, तो इज द फॉर्मेट ऑफ क्या, सिंपल कैश बुक का ये क्या है, फॉर्मेट है, सिंपल है। अब हमारे पास यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है, क्या क्वेश्चन दिया है बच्चों, क्वेश्चन हमको दिया हुआ है enter the following transaction in the simple cash book of mister Saurabh traders. मतलब कि आपको कोई ट्रांजैक्शन दिया है, उसको आपको सौरभ ट्रेडर्स के बुक में क्या करना, रिकॉर्ड करना है, ठीक है। अब मैंने आपको बोला कि कैश बुक subsidiary books में क्या होता है कि जितना आपका रिलेटेड कैश से हो रहा है, जितना आपका रिलेटेड कैश से ट्रांजैक्शन हो रहा है उसको क्या करना है, एक रिकॉर्ड करना है सिंपल के कैश बुक में। समझ में आ रहा है? चलिए, तो सिंपल पहला क्वेश्चन क्या बोला है कि 29 जुलाई 1 को क्या हो रहा है, started business with cash, rupees कितना है, 10,000। अब सिंपल सी बात है, जब आप बिजनेस स्टार्ट करते हो तो आपके पास से पैसा आएगा कि जाएगा? अरे आएगा ना पैसा, क्योंकि आप बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो तो बिजनेस में क्या आएगा, पैसा आएगा कि जाएगा? अरे बिजनेस में पैसा आएगा तो क्या बोलते हो आप लोग, कैश अकाउंट डेबिट। अब पैसा कहां से आ रहा है बच्चों, कैपिटल से आ रहा है, तो क्या होगा, cash account debit to capital account. क्या हो जाएगा, cash account debit to capital account. कितना आ रहा है, लाख रुपए आ रहा है, सिंपल है। रुको, चलो, कैश अकाउंट डेबिट कितना आ रहा है, 1 लाख आ रहा है, 1 लाख आ रहा है। और कैपिटल से कितना जा रहा है मेरे, 1 लाख मेरे कैपिटल से जा रहा है, कैश आ रहा है, कैपिटल मेरा जा रहा है, ठीक है। रुको, आपको यहाँ समझेगा नहीं, मैं आपको स्लाइड कर लेता हूँ। अभी अगर आप बिजनेस में क्या बोल रहा है कि स्टार्टेड बिजनेस विद कैश, अभी आपके बिजनेस में क्या हो रहा है, कैश आ रहा है, तो कैश अकाउंट क्या हो जाएगा, कैश अकाउंट क्या हो जाएगा, डेबिट। कितने से हो जाएगा, 1 लाख से। कितने से हो जाएगा, 1 लाख से। क्रेडिट कहाँ होएगा, पैसा कहाँ से आ रहा है, कैपिटल से आ रहा है, तो क्रेडिट क्या हो जाएगा, कैपिटल अकाउंट। कितना हो जाएगा, 1 लाख।
सिंपल समझ में आ रहा है। अब मैंने क्या बोला कि आपको सिंपल कैश बुक में सब्सिडरी में क्या होता है, सिंपल कैश बुक में क्या होता है कि जितना आपका कैश से ट्रांजेक्शन है उसको क्या करना है, आपको रिकॉर्ड करना। तो यहाँ पे कैश का ट्रांजेक्शन कौन सा है, ये वाला है। तो कैश अकाउंट कहाँ है, डेबिट है। तो सिंपल कैश बुक में कैश अकाउंट के डेबिट साइड में रिकॉर्ड करना पड़ेगा, जो कि ये डेबिट साइड है, डीआर देखो लिखा है मैंने, तो कैश अकाउंट है। अब यहाँ पे कैश अकाउंट क्या था मेरा, डेबिट है, तो मुझे डेबिट साइड में क्या करना पड़ेगा, रिकॉर्ड करना पड़ेगा। तो मैं डेट डाल दूं पहला 2019 जुलाई 1 डाल दिया मैंने डेट। अब सिंपल सी बात है, कैश अकाउंट कैश बुक में मैं कैश का नाम यूज कर सकता हूं क्या नहीं, तो मुझे किसका नाम यूज करना पड़ेगा, अपोजिट का नाम यूज करना पड़ेगा। तो अपोजिट में नाम किसका है, कैपिटल का है। क्रेडिट में नाम किसका है, कैपिटल का है। तो मैं क्या यूज करूंगा, कैपिटल। तो लिखूंगा टू कैपिटल अकाउंट, क्या लिखूंगा, टू कैपिटल अकाउंट, ठीक है। अब डेबिट में ऑलवेज आपको टू यूज करना है, क्रेडिट साइड में आपको क्या करना है, बाय यूज करना है। समझ में आ रहा है। तो कितना था मेरा, 1 लाख, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा 1 लाख। समझ में आ रहा है। अब नरेशन में क्या लिखना है, लिखो बीइंग स्टार्टेड बिजनेस विथ कैश, मतलब क्या आप बिजनेस क्या कर रहे हो, स्टार्ट कर रहे हो विदाउट कैश है, बस इतना आपको करना है। और आपको यहाँ पे क्या करना है, एक लाइन खींच देना कि ये ट्रांजेक्शन यहाँ पे क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। तो मैंने यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर दी कि मतलब मेरा यहाँ पे ट्रांजेक्शन क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। तो जितना आपका रिलेटेड कैश से हो रहा है आपको वही रिकॉर्ड करना है, बाकी कुछ रिकॉर्ड करना है क्या बच्चों, नहीं रिकॉर्ड करना है, सिंपल है। चलिए क्वेश्चन पे आ जाओ वापस। ये हो गया। अब 3 तारीख को क्या बोला गया बच्चों कि deposited cash into bank eight eighty thousand. अब आप किसी बैंक में आप पैसा डिपॉजिट कर रहे हो तो आपके पास से पैसा आएगा कि जाएगा? अगर मैं सपोज किसी बैंक में जा रहा हूँ डिपॉजिट करने तो पैसा वहां पर दूंगा तभी डिपॉजिट होगा, मतलब मेरे पास से क्या होगा, कैश जाएगा। पैसा जा रहा है मतलब क्या, आपके पास से कैश जा रहा है। तो सिंपल सी बात है, इसका जनरल एंट्री क्या हो जाएगा बच्चों, देखो आपके पास से कैश जाएगा, टू कैश अकाउंट क्या हो जाएगा, जाएगा, मतलब क्रेडिट। अब किसके पास जाएगा, सिंपल सी बात है ना, किसके पास जाएगा, बैंक के पास जाएगा। तो बैंक यहाँ पे क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा। तो यहाँ हो जाएगा बैंक अकाउंट डेबिट, क्या हो जाएगा, बैंक अकाउंट डेबिट। कितना है, 80,000 से डेबिट हो जाएगा। ये कितना क्रेडिट होगा, 80,000 आपके पास से कैश चला जाएगा। अब मैंने आपको क्या बोला कि आपको कैश, सिंपल कैश के अकाउंट में सिर्फ कैश से रिलेटेड जो भी हो रहा है वो आपको रिकॉर्ड करना है। जो भी कैश से रिलेटेड आपके हो रहा है उसको ही आपको रिकॉर्ड करना है, बाकी कुछ रिकॉर्ड करना है क्या, नहीं करना है। यहाँ पे कैश क्या हो रहा है, कैश अकाउंट क्या हो रहा है, क्रेडिट हो रहा है, तो कैश अकाउंट के क्रेडिट में इसको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। Cash account simple cash book, cash account के क्रेडिट में इसको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। क्रेडिट साइड ये है, अपने डेट डाल दो, कितना है 2019 जुलाई। डेट कब का है बच्चों, देखिए 3 तारीख का था तो 3 तारीख में डाल दिया। अब कैश अकाउंट में कैश का नाम यूज हो सकता है क्या? कैश अकाउंट क्रेडिट में, तो मैं क्रेडिट में लिख रहा हूँ, बट कैश अकाउंट में कैश का नाम यूज करूंगा नहीं। तो अपोजिट में नाम किसका है, बैंक का है। उसके अपोजिट में नाम किसका है, बैंक का है। डेबिट में क्या है, बैंक है, तो यहाँ पे क्या आएगा, बैंक का नाम यूज करेंगे, बाय बैंक अकाउंट। कितना था बच्चों, 80,000 था। तो नरेशन में क्या लिखेंगे, being deposited into bank, deposited into bank, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे एक लाइन मार देना है कि आपका ये क्या हो गया, इतना ये ट्रांजेक्शन कंप्लीट हो गया। यहाँ पे भी क्या करना है, आपको एक लाइन करना है कि आपका ट्रांजेक्शन क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। सिंपल है। तो इस तरीके से आपको करना है। चलिए क्वेश्चन पे वापस आ जाओ। सेकंड क्वेश्चन तो आपका हो गया। फिफ्थ क्वेश्चन क्या बोल रहा है देखिए, purchase stationery for cash rupees two thousand. आप क्या कर रहे हो, परचेस कर रहे हो। मैंने आपको बच्चों ऑलवेज बताया है, जनरल में बताया, लेजर में बताया, हर एक जगह बता रहा हूँ कि परचेज अकाउंट क्या होता है, ऑलवेज डेबिट होता है। बट परचेज में यहाँ पे क्या हुआ, स्टेशनरी का नाम दिया है, तो मेरे पास क्या होगा, स्टेशनरी डेबिट होगा। परचेज क्या किया मैंने, स्टेशनरी किया है, तो परचेज स्टेशनरी क्या हो जाएगा मेरे लिए, डेबिट। अगर मैं कुछ चीज परचेस करूंगा तो मेरे पास से पैसा आएगा कि जाएगा? अरे जाएगा ना भाई, क्योंकि मैं कुछ चीज परचेस कर रहा हूं तो मेरे लिए कैश अकाउंट क्या हो जाएगा, क्रेडिट। सपोज इस बॉटल में मेरा स्टेशनरी है, मैं इसको परचेस कर रहा हूं आपसे, तो आप मुझसे क्या लोगे, पैसा लोगे तभी ना मेरे को दोगे कि फ्री में दोगे? तो आप मुझसे क्या ले रहे हो, पैसा ले रहे हो, मतलब मेरे पास से क्या हो रहा है, पैसा जा रहा है, बिजनेस से पैसा क्या हो रहा है, जा रहा है, ठीक है। तो कितने का जा रहा है बच्चों, देखिए 2000 का, तो 2000 का स्टेशनरी से मेरे पास से आ रहा है और बिजनेस से पैसा 2000 क्या हो रहा है, जा रहा है। अब यहाँ से मैं क्या बोला कि आपको कैश बुक में ओनली कैश से रिलेटेड जो भी हो रहा है वही आपको रिकॉर्ड करना है भाई, उस रिकॉर्ड करना है नहीं। यहाँ पे कैश अकाउंट क्या है, क्रेडिट है, तो कैश अकाउंट के क्रेडिट में उसको क्या करना पड़ेगा, आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। मतलब कैश अकाउंट का क्रेडिट साइड कौन सा है, ये वाला है, तो आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। डेट कितना है, 5। अब कैश अकाउंट में कैश का नाम यूज होगा नहीं, तो उसके अपोजिट पर नाम किसका है, स्टेशनरी का नाम है, तो क्या लिखेंगे, बाय स्टेशनरी अकाउंट। कितना है, 2000 है। नरेशन में क्या लिखेंगे, बीइंग परचेज स्टेशनरी, क्या लिखेंगे? बीइंग परचेज स्टेशनरी, क्या लिखेंगे? बीइंग परचेज स्टेशनरी। खत्म हो गया ट्रांजैक्शन इसके, तो भी फाइव भी हो गया। अब किसका सेवन को क्या बोल रहा है देखिए, कैश परचेज। अब यहाँ पे क्या हो रहा है? कैश परचेज हो रहा है। अब ऊपर क्या परचेज स्टेशनरी था, बट यहाँ पे क्या हो रहा है? खाली परचेज दिया है। तो अपन यहाँ पे क्या लिखेंगे? परचेज अकाउंट डेबिट। मैं यहाँ पे लिखूं परचेज ऑलवेज क्या होता है? डेबिट। अगर परचेज में गुड्स का नाम दिया तो गुड्स का नाम लिखना, अगर गुड्स का नाम नहीं दिया तो परचेज अकाउंट आपको लिखना, सिंपल है। और टू कैश अकाउंट, अगर आप कुछ भी परचेज करोगे तो बिजनेस से पैसा आएगा कि जाएगा? अरे जाएगा ना बच्चों। तो परचेज डेबिट और कैश क्या है? क्रेडिट। तो परचेज आप कितने का कर रहे हो? परचेज आप कितने का कर रहे हो? कैश परचेज कितना है आपका? पंद्रह हजार का है। तो आपके पास कितने का सामान आएगा? पंद्रह हजार का। बिजनेस से कितना पैसा जाएगा? पंद्रह हजार बिजनेस से क्या होएगा? जाएगा। सिंपल है। तो यहाँ पे मैंने क्या बोला कि सिंपल कैश बुक में जितना भी कैश से लेन देन हो रहा है आपको वही रिकॉर्ड करना है। तो यहाँ पे कैश क्या है? एक ही कैश है, क्या है? क्रेडिट है। तो क्रेडिट में आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा, करना पड़ेगा सिंपल कैश बुक में। तो सिंपल कैश बुक में मैं आ गया, यहाँ पे पहले एक लाइन मार दूं कि ये मेरा ट्रांजेक्शन कंप्लीट हो गया उसके लिए। चलो डेट डाल देंगे सेवन। अब कैश बुक में कैश का नाम यूज होगा कि नहीं? कैश क्रेडिट में था तो मैं क्रेडिट में लिख रहा हूँ, बट कैश के अकाउंट में कैश का नाम यूज होगा क्या बच्चों? नहीं यूज होगा। तो क्या होएगा? अपोजिट का नाम यूज होगा। तो अपोजिट में क्या है? परचेज है। तो क्या लिखेंगे? बाय परचेज अकाउंट कितना है? पंद्रह हजार। तो मैंने लिख दिया पंद्रह हजार। नरेशन में क्या लिखेंगे? बीइंग परचेज गुड्स, खत्म, बीइंग परचेज गुड्स। तो ये भी आपका क्या हो गया? ट्रांजैक्शन यहाँ पे खत्म हो गया है। लाइन मार दो, सिंपल है। चलो सेवन का भी हो गया। फिर किसका बोला है? एट का बोला गया है। देखिए एट का बोला गया है sold goods for cash rupees two thousand at eight percent rate discount. मतलब आपने गुड्स को क्या सोल्ड किया है, तो मैंने बोला कि परचेस क्या होता है? डेबिट होता है, तो सेल्स क्या हो जाएगा? क्रेडिट हो जाएगा। देखिए मैं इसको पहले रफ कर दूं यहां से कि आपको समझ आने में अच्छा होगा। अब यहाँ पे परचेस होता है डेबिट, तो सेल्स क्या हो जाएगा? क्रेडिट। टू सेल्स अकाउंट क्या हो जाएगा? क्रेडिट। ठीक है, सेल्स अकाउंट आपने क्या कर दिया? क्रेडिट कर दिया। अभी आप सेल्स तो कर रहे हो, उसके बाद में क्या आप डिस्काउंट भी दे रहे हो? सेल्स क्या हो गया? क्रेडिट, प्लस आप क्या कर रहे हो? एट परसेंट क्या कर रहे हो? डिस्काउंट दे रहे हो।
सिंपल सी बात है, आप जब भी सेल्स करोगे आपको पैसा आएगा। अभी सपोज मैं ये बॉटल आपको सेल्स कर रहा हूँ, कितने का, दस हजार का। मैं आपको बोलूँ कि चलो मैं आपको इस पे हजार रुपए क्या करूंगा, डिस्काउंट दूंगा, तो आपको मैं हजार रुपए डिस्काउंट दूंगा तो मेरे लिए क्या है, नुकसान है, मतलब मेरे पास से क्रेडिट हो रहा है, मेरे पास से पैसा जा रहा है। तो फिर डिस्काउंट भी क्या होएगा, टू ट्रेड डिस्काउंट भी क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा। और सेल्स करोगे तो पैसा आएगा कि जाएगा, अरे पैसा आएगा तो कैश अकाउंट क्या हो जाएगा आपका, डेबिट हो जाएगा। अभी आपने सेल्स कितने का किया, देखिए सेल्स किया दो हजार का, उसमें पहले आपने क्या किया, आठ परसेंट क्या किया, ट्रेड डिस्काउंट दिया। कितना किया, ट्रेड डिस्काउंट कितना दिया, आठ परसेंट। तो लिखना है आपको two thousand into eight upon by hundred, ये गया ये गया ये गया ये गया, बीस इंटू आठ करो कितना हो गया, बीस इंटू आठ करो एटी वन सिक्सटी, मतलब वन सिक्सटी आप क्या कर रहे हो, डिस्काउंट दे रहे हो। क्या कर रहे हो, डिस्काउंट दे रहे हो। अब टू थाउजेंड में से वन सिक्सटी क्या करो, लेस करो, जीरो टू फोर, वन यहाँ पे कैरी, ठीक है, नाइन में से वन गया एट, ठीक है, यहाँ पे कितना हो जाएगा वन, मतलब कितना हो जाएगा अठारह सौ चालीस रुपए, कितना हो जाएगा अठारह सौ चालीस रुपए यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। बीस हजार है क्या, सॉरी हाँ ये बीस हजार है, ठीक है, क्वेश्चन रॉन्ग है, बीस हजार, ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। तो ट्वेंटी थाउजेंड पे आपको निकालना है, कितना निकालना है बच्चों, देखिए मैं कैलसी ले लूंगा, ट्वेंटी थाउजेंड पे आपको निकालना है एट परसेंट, तो twenty thousand into eight divide by hundred कितना आ गया, सोलह सौ रुपए आ गया। अभी आप दो हजार में से बीस हजार में से माइनस करो सोलह सौ रुपए, बीस हजार में से माइनस करो सोलह सौ रुपए, बीस हजार माइनस सोलह सौ रुपए कितना हो गया, अठारह हजार चार सौ, अठारह हजार चार सौ। मतलब आपने कितने का सेल्स किया, अठारह हजार चार सौ का आपने क्या किया, सेल्स किया। बाकी सोलह सौ क्या किया आपने, ट्रेड डिस्काउंट दिया। तो आपके पास कितना पैसा आएगा, सिंपल सी बात है ना भाई, आपके पास कितना पैसा आएगा, अठारह हजार चार सौ रुपए ही आएगा। सिंपल है, क्योंकि आप क्या कर रहे हो, सोलह परसेंट क्या कर रहे हो, ट्रेड डिस्काउंट दे रहे हो। तो ट्रेड डिस्काउंट आप लोग रिकॉर्ड करोगे क्या, नहीं रिकॉर्ड करोगे। आपके पास जितना पैसा आएगा आप उतना ही रिकॉर्ड करोगे, सिंपल है। अगर मैं आपको बोलूं कि ये बॉटल में आपको टेन थाउजेंड का है, मैं आपको नाइन थाउजेंड में दूंगा, तो मैं कितना रिकॉर्ड करूंगा, नाइन थाउजेंड रिकॉर्ड करूंगा। तो सेल्स क्या होता है, ऑलवेज क्रेडिट, परचेस क्या होता है, डेबिट, तो सेल्स क्या होगा, ऑलवेज क्रेडिट। मतलब मेरे पास से सामान गया, बिजनेस से गुड्स गया, तो मतलब क्रेडिट हुआ, मतलब क्रेडिट में आएगा। और अब जब भी आप गुड्स बेचोगे तो क्या मिलेगा आपको, पैसा मिलेगा ना, आपके पास क्या होगा, कैश आएगा, तो कैश अकाउंट क्या होगा, डेबिट।
अब मैं बोला कि आपको सिंपल कैश बुक में ओनली कैश से रिकॉर्डेड चीज आपको क्या करना, रिकॉर्ड करना है। तो यहाँ पे कैश क्या हो रहा है, डेबिट हो रहा है, तो कैश अकाउंट के डेबिट साइड में इसको क्या करना पड़ेगा, रिकॉर्ड करना पड़ेगा, ठीक है। तो डेट डाल दो एट। अब कैश अकाउंट में कैश का नाम यूज हो सकता है कि नहीं? कैश अकाउंट के डेबिट में मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, कैश अकाउंट डेबिट में था तो मैं कैश अकाउंट के डेबिट में रिकॉर्ड करूंगा, बट कैश अकाउंट में कैश अकाउंट का नाम यूज होगा नहीं, तो अपोजिट में नाम किसका है, सेल्स का है। तो अब डेबिट में तो टू यूज करना है, तो लिखना है टू सेल्स अकाउंट। यहाँ पे क्या लिखना है नरेशन में, बीइंग गुड्स सोल्ड, सिंपल लिखना है, बीइंग गुड्स सोल्ड, सिंपल है। कितना लिखना है, अठारह हजार चार सौ का आपने क्या किया, सेल किया है, तो लिखना है अठारह हजार चार सौ। ये भी आपका नरेशन हो गया। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, मार्क करना है कि कंप्लीट हो गया है, सिंपल है। चलिए, तो आपका सेवन हो गया। अभी एट क्या बोल रहा है, एट भी हो गया, एट ही था ना ये, बरोबर। अब क्या बोल रहा है, टेन पेड इंश्योरेंस बिल पांच हजार। अभी कुछ भी आप पे करो, इंश्योरेंस करो, रेंट करो, सैलरी करो, कुछ भी पे करो तो पैसा आएगा कि जाएगा? अरे पैसा जाएगा, जाएगा तो क्या होएगा, क्रेडिट, मतलब बिजनेस से पैसा जा रहा है तो क्या हो जाएगा, कैश अकाउंट क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा। टू कैश अकाउंट क्या हो जाएगा, क्रेडिट। अब किसके लिए पैसा जा रहा है, इंश्योरेंस के लिए जा रहा है, तो इंश्योरेंस प्रीमियम क्या हो जाएगा, डेबिट। कितना जा रहा है, पांच हजार जा रहा है, तो यहां पे कितना आएगा, पांच हजार रुपए आपके बिजनेस से जा रहा है। अब मैं क्या बोला कि इसमें कौन सा लेन देन, कैश का लेन देन कौन सा, एक ही है ना ये कैश, इससे लेन देन हो रहा है। अब कैश अकाउंट में ऑनलाइन आपको कैश का ही रिकॉर्ड करना है, जो आपका कैश आपके पास से जा रहा है, तो कैश यहाँ पे क्या है, क्रेडिट साइड में है, तो कैश अकाउंट की क्रेडिट साइड में आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा, ठीक है। तो डेट डाल देंगे टेन, डेट डाल देंगे टेन। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, कैश अकाउंट में कैश का नाम यूज होगा नहीं, अपोजिट में नाम किसका है, इंश्योरेंस प्रीमियम का, तो लिखना है by insurance premium, by insurance premium. Narration में क्या लिखेंगे, बीइंग पेड इंश्योरेंस प्रीमियम, मतलब कि मैं इंश्योरेंस प्रीमियम क्या कर रहा हूं, भर रहा हूं। कितने से भर रहे हो, पांच हजार से क्या कर रहे हो, भर रहे हो, ठीक है। ये स्लाइड भर गया, नेक्स्ट स्लाइड बना लेंगे हम लोग, चलिए साथ में बनाएंगे। ओके, सही बात बोल रहे हैं बच्चों, कितना इजी है ना, चलो बहुत इजी है यार। डेट डेट कर लेंगे, उसके बाद में यहाँ पे आएगा आपका रिसिप्ट साइड, रिसिप्ट का साइड, लेजर फोल्डर का साइड, आपका अमाउंट सेम वापस वैसे ही डेट्स, Payments receipt LF folder is the amount, ठीक है। अब देखिए पेमेंट, सॉरी यहाँ पे रिसिप्ट अभी मैंने पार्टिकुलर्स लिखा है तो यहाँ पे पेमेंट्स आएगा, तो आपको मैं पहले वो समझा दूं कि मैंने क्या यहाँ पे थोड़ा गलतियां कर दी है, तो मैं इसको क्या करूंगा, पेमेंट्स लिख दूंगा, P A Y M E N T S, मतलब कि आपका जितना पैसा आएगा वो आपके रिसिप्ट में आएगा और आपके पास जितना पैसा जाएगा वो आपके पेमेंट साइड में आएगा। आपके पास जितना पैसा आएगा वो रिसिप्ट में आएगा और जितना जाएगा वो पेमेंट में आएगा। सिंपल है। चलिए तो आपका कहाँ तक हो गया, टेन तक हो गया। तो क्वेश्चन में आ जाएंगे वापस हम लोग, टेन में हो गया। ट्वेल्व क्या बोला है, पेड कैश टू दीक्षित। अब यहाँ पे पेड कर रहे हो किसको, दीक्षित को पे कर रहे हो, तो पैसा आएगा कि जाएगा, मतलब पैसा जाएगा, तो इसका जनरल एंट्री क्या हो जाएगा, दीक्षित को पैसा जा रहा है तो डेबिट कौन होगा, दीक्षित होगा, दीक्षित अकाउंट डेबिट। आपके पास से क्या होगा, पैसा जाएगा तो कैश अकाउंट क्या हो जाएगा, क्रेडिट। अब दीक्षित को आप कितना पे कर रहे हो बच्चों, दीक्षित को आप कितना पे कर रहे हो, टेन थाउजेंड पे कर रहे हो, तो डेबिट में भी टेन थाउजेंड, कैश में भी कितना हो जाएगा, टेन थाउजेंड। अब यहाँ पे पे कर रहे हो तो पैसा आ रहा है कि जा रहा है, आएगा तो रिसिप्ट बोलते, जाएगा तो पेमेंट बोलते, तो ये कहाँ पे जाएगा, पेमेंट साइड में जाएगा, ठीक है। ऐसे भी आप कर सकते हो। और अगर आपको ऐसे फाइंड आउट करने की कैश अकाउंट का है, क्रेडिट में है, तो सिंपल कैश बैंक का क्रेडिट में आएगा। अगर मैं आप बोलूंगा आपको, मैं न्यू ट्रिक दे रहा हूँ, अब आपके पास से पैसा जा रहा है, कैश जा रहा है, मतलब आप पेमेंट कर रहे हो, तो पेमेंट साइड में इसको क्या करना पड़ेगा, आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। कौन सा, खाली कैश से रिलेटेड जो भी हो रहा है वही आपको रिकॉर्ड करना है। तो यहाँ पे कैश अकाउंट क्या है, क्रेडिट है, तो सिंपल कैश अकाउंट के क्रेडिट पे आपको रिकॉर्ड करना है। तो क्रेडिट का स्लाइड भर गया है, तो मैं क्या करूंगा, नेक्स्ट स्लाइड ले लूंगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर रिकॉर्ड करना है, क्या रिकॉर्ड करना है, डेट डालना है बारह, डेट डाल दिया। अब कैश अकाउंट में कैश का नाम यूज होगा नहीं, तो आप वही नाम किसका है, दीक्षित का, तो लिखना है बाय दीक्षित अकाउंट, ठीक है। दस हजार कितना भर रहे हो, टेन थाउजेंड पे कर रहे हो। नरेशन में लिखना है बीइंग पे टू दीक्षित, क्या लिखना है, बीइंग पे टू दीक्षित, ये भी हो गया। यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर देना है, सिंपल है। चलिए तो आपका क्या ट्वेल्व तक हो गया, सिंपल ट्वेल्व तक आपका ये हो गया। अब आपका न्यू क्वेश्चन क्या बोला है, देखिए, रिसीव कैश फ्रॉम सक्सेना। अभी आपको यहाँ पे रिसीव हुआ है, कैश मिला है, तो आपके लिए पेमेंट है कि इनकम है कि रिसीव है, रिसीव है ना भाई, कैश मिला तो मतलब रिसीव, कैश जाएगा तो पेमेंट, कैश मिल रहा है मतलब रिसीव हो रहा है, तो कहां से इसका जनरल एंट्री क्या होएगा, कैश अकाउंट डेबिट, कहां से आ रहा है, सक्सेना अकाउंट से आ रहा है, सक्सेना दे रहा है आपको पैसा, तो सक्सेना, तो कितना मिल रहा है आपको, एट्टी थाउजेंड मिल रहा है।
सक्सेना के पास से कितना मिल रहा है आपको? एटी थाउजेंड मिल रहा है बच्चों। कितना मिल रहा है? एटी थाउजेंड मिल रहा है। सिंपल है। अब ये देखो कैश अकाउंट क्या है, पैसा मिल रहा है मतलब रिसीव हो रहा है, तो रिसीव में इसको रिकॉर्ड करना पड़ेगा, ठीक है। ऐसे भी आप कर सकते हो। अगर सेकंड मेथड मतलब कैश अकाउंट क्या है, डेबिट है, तो सिंपल कैश अकाउंट के डेबिट में क्या करना पड़ेगा आपको, रिकॉर्ड करना पड़ेगा। तो डेट डालेंगे एट के बाद फिफ्टीन। अब कैश अकाउंट में कैश का नाम यूज होगा नहीं, तो अपोजिट पर नाम किसका है, सक्सेना का नाम है, तो लिखना है टू सक्सेना अकाउंट। यहाँ पे क्या करेंगे, बीइंग नरेशन में लिखेंगे being receive cash from Saxena, कितना टेन थाउजेंड, कितना टेन थाउजेंड आपको क्या हो रहा है, मिल रहा है। इसको भी क्या करना है आपको, डार्क करना है कि ये भी आपका क्या हो गया, कंप्लीट हो गया है। सिंपल है। चलिए उसके बाद क्या बोला है, रिसीव कमीशन। अब यहाँ भी रिसीव है, कमीशन मिल रहा है मतलब आपका पैसा आ रहा है कि जा रहा है, अरे बिजनेस में पैसा आ रहा है, तो इसका जनरल एंट्री क्या हो जाएगा, देखो मैं यहाँ पे लिखता हूँ कैश, अभी मिल रहा है तो आपके पास क्या आएगा, कैश आएगा। कैश अकाउंट क्या हो जाएगा, डेबिट। कहाँ से आ रहा है, कमीशन अकाउंट क्या हो जाएगा, क्रेडिट, क्यों कमीशन से पैसा आ रहा है। तो कैश कितना है बच्चों, टू थाउजेंड है। कमीशन कितना है, टू थाउजेंड आ रहा है। अब यहाँ पे कैश अकाउंट डेबिट है मतलब कैश मिल रहा है तो क्या हो गया, रिसीव हो गया अपने लिए, क्योंकि पैसा आ रहा है मतलब रिसीव हो रहा है, पैसा मिल रहा है, तो इसको रिसीव में रिकॉर्ड करना पड़ेगा। Is the first. अगर आपको ऐसे नहीं करना है तो आप क्या करोगे, कैश अकाउंट क्या है, डेबिट है, तो सिंपल कैश अकाउंट के डेबिट में आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। सिंपल कैश बुक अकाउंट के डेबिट में आपको रिकॉर्ड करना है, डेबिट साइड यहाँ पे रिकॉर्ड करना पड़ेगा। तो डेट डाल दूं पंद्रह तारीख के बाद क्या सत्रह तारीख डाल दूं डेट। अब कैश बुक में कैश का नाम यूज होगा क्या नहीं, तो अपोजिट का नाम यूज होगा, तो अपोजिट का नाम क्या है, कमीशन, तो लिखो टू कमीशन अकाउंट। नरेशन में लिखेंगे बीइंग रिसीव कमीशन। कितना बच्चों, कितना हो रहा है, टू थाउजेंड। कितना हो रहा है, टू थाउजेंड आपको मिल रहा है। तो सत्रह का भी आपका हो गया, सिंपल है। एक बार मैं सेव कर लूं, का रफ ना हो जाए। चलो फिर क्या बोला है, ड्रू फ्रॉम डोमेस्टिक यूज। अब ड्रू का मतलब क्या होता है, ड्रॉ। ड्यू का मतलब क्या होता है, ड्रॉ, मतलब डोमेस्टिक यूज का मतलब क्या होता है, ड्रॉइंग, मतलब कि पर्सनल यूज के लिए। तो पर्सनल यूज को क्या बोलते हो, ऑलवेज आप लोग ड्रॉइंग बोलते हो, ठीक है। अभी चार हजार, अभी चार हजार ड्रॉ कर रहे हो, आप बिजनेस से पैसा ले रहे हो तो बिजनेस से पैसा आएगा कि जाएगा, अरे जाएगा ना। आप बिजनेस से पैसा निकाल रहे हो फॉर द पर्सनल यूज के लिए, तो पैसा क्या होगा, बिजनेस से पैसा क्या होगा, जाएगा। और अब पहली बात तो ड्राइंग ऑलवेज क्या होता है, डेबिट होता है। मैंने आपको पहले बताया है जनरल में कि ड्राइंग आया तो ड्राइंग आपको आग मतलब डेबिट करना है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ड्राइंग Account debit to cash. Business से क्या जा रहा है, कैश जा रहा है। कितना डेबिट हो रहा है, चार हजार डेबिट हो रहा है। तो बिजनेस से कितना जाएगा, चार हजार रुपए क्या होगा, जाएगा। अभी कैश जा रहा है मतलब आप पेमेंट कर रहे हो, पेमेंट हो रहा है, बिजनेस से पैसा जा रहा है तो पेमेंट साइड आएगा। आपको ऐसा करना है तो भी कर सकते हो, नहीं तो कैश अकाउंट क्या है, क्रेडिट है, तो सिंपल कैश बुक अकाउंट के क्रेडिट साइड में आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। अब क्रेडिट साइड पूरा भर गया है तो नेक्स्ट पेज में बनाया हूं मैं, वहां पे आ जाऊंगा कैश अकाउंट के, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे क्रेडिट में रिकॉर्ड करना पड़ेगा, तो बारह के बाद क्या है, अठारह तारीख है, तो डेट डाल दूंगा अठारह। अब कैश अकाउंट में कैश का नाम यूज होगा नहीं, तो अपोजिट में नाम किसका है, ड्रॉइंग है, तो लिखना है बाय ड्रॉइंग अकाउंट, कितना है, चार हजार। नरेशन में क्या आएगा, being draw for personal use, क्या आएगा, being draw for personal use. चलो एटीन का भी आपका हो गया। उसके बाद क्या बचा देखिए, ट्वेंटी टू को क्या हो रहा है बच्चों, देखिए सोल्ड ओल्ड फर्नीचर। आप क्या कर रहे हो, ओल्ड फर्नीचर बेच रहे हो। आप कुछ भी सामान बेचोगे तो आपके पास से पैसा आएगा कि जाएगा, अरे पैसा जाएगा आपके पास से, तो क्या होएगा, पैसा जाएगा आपके पास, सोल्ड कर रहे हो ना यार, सोल्ड कर रहे हो तो पैसा आएगा कि जाएगा, अरे आएगा ना, फर्नीचर आप बेच रहे हो तो पैसा क्या होगा, आएगा। सपोज ये बॉटल अगर मैं आपको बेचूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, पैसा मिलेगा, तो पैसा मिलेगा तो क्या होगा, कैश अकाउंट डेबिट हो जाएगा। कैश अकाउंट डेबिट, क्या बेच रहे हो, फर्नीचर बेच रहे हो, तो फर्नीचर क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा। तो कैश कितना आएगा आपके पास, पांच हजार आएगा। फर्नीचर कितने का जाएगा, पांच हजार का जाएगा। अभी कैश अकाउंट यहाँ पे क्या है, डेबिट है, मतलब पैसा आ रहा है तो मतलब रिसीव हो रहा है, पैसा मिल रहा है, तो ये कहाँ जाएगा, रिसीव साइड पर जाएगा। ऐसे करना है तो भी चलेगा। अगर आपको सेकंड में बता रहा हूँ कि यहाँ पे कैश अकाउंट क्या है, डेबिट है, तो कैश अकाउंट में आपको डेबिट साइड क्या करना पड़ेगा, रिकॉर्ड करना पड़ेगा। तो सिंपल कैश बुक में आ गया। अब डेबिट साइड पूरा भर गया है तो मैं सेकंड पेज का डेबिट साइड ले लूंगा, ठीक है। तो सेकंड पेज का मैं डेबिट साइड ले लिया, डेट कितना है ट्वेंटी टू, तो मैंने लिखा ट्वेंटी टू, ठीक है। अब क्या हो रहा है, कैश अकाउंट में कैश का नाम यूज होगा क्या बच्चों, नहीं, तो अपोजिट में नाम किसका है, फर्नीचर का है, तो लिखेंगे टू फर्नीचर, कितने का था, पांच हजार, तो लिखा मैंने पांच हजार। यहाँ पे क्या लिखेंगे, बीइंग सोल्ड फर्नीचर, क्या लिखेंगे, बीइंग सोल्ड फर्नीचर। यहां तक आपको समझ गया रहेगा आई होप। फिर क्या बोला है, ट्वेंटी फाइव को क्या हुआ है बच्चों, देखिए पेड सैलरी। अब आप कुछ भी पे करो, सैलरी पे करो, रेंट पे करो, इंश्योरेंस बिल पे करो, मोबाइल एक्सपेंसेस पे करो, कुछ भी पे करो, पैसा आएगा कि जाएगा, अरे पैसा आपके पास से जाएगा ना भाई कि पे कर रहे हो, तो किसके लिए पैसा जा रहा है, सैलरी के लिए जा रहा है, तो डेबिट कौन होगा, सैलरी अकाउंट क्या होगा, डेबिट। आपके पास से क्या होगा, पैसा जाएगा, तो कैश अकाउंट क्या हो जाएगा, क्रेडिट।
अब सैलरी कितना जा रहा है, 6000 जा रहा है, तो 6000। कैश कितना जा रहा है, 6000। अभी कैश अकाउंट यहाँ पे क्या है, क्रेडिट में है, मतलब आप पेमेंट कर रहे हो, तो ये कहाँ पर रिकॉर्ड होगा, पेमेंट में रिकॉर्ड होगा। पेमेंट बोलेगा तो पेमेंट साइड में रिकॉर्ड होगा। ऐसे करना है तो भी चलेगा। तो सिंपल अगर कैश अकाउंट क्या क्रेडिट है तो कहाँ जाएगा, कैश अकाउंट के क्रेडिट में जाएगा। तो कैश अकाउंट का क्रेडिट साइड यही है, पेमेंट साइड ही है पूरा क्रेडिट साइड। तो यहाँ पे रिकॉर्ड करना है तो 18 के बाद डेट कितना है देखिए 25, तो 25 मैं यहाँ पे लिख दूंगा। उससे पहले मैं यहाँ पे एक लाइन खींच दूं कि हमारा हो चुका था 25। अब कैश अकाउंट में कैश का नाम यूज होगा क्या नहीं, तो अपोजिट में नाम किसका है, सैलरी का, तो लिखेंगे बाय सैलरी अकाउंट, कितना है 6000। नरेशन में लिखेंगे बीइंग पेड सैलरी, क्या लिखेंगे, बीइंग पेड सैलरी, फिर एक मार्क मार देंगे, ठीक है। ये भी हमारा ट्रांजेक्शन हो गया है, सिंपल है। चलिए फिर लास्ट टाइम क्या बोला, रिसीव इंटरेस्ट। अभी आपको रिसीव हुआ है मतलब इंटरेस्ट मिला है तो पैसा आएगा कि जाएगा, अरे आएगा, रिसीव हुआ है मतलब पैसा आएगा। तो जनरल एंट्री क्या हो जाएगा, कैश, कैश मिलेगा आपको, रिसीव होगा, कैश अकाउंट डेबिट। अब किससे मिल रहा है, इंटरेस्ट से मिल रहा है, तो इंटरेस्ट क्या हो जाएगा, क्रेडिट। पैसा कहाँ से आ रहा है, इंटरेस्ट से आ रहा है, तो कैश कितना आ रहा है आपके पास, कैश कितना आ रहा है बच्चों, कैश आ रहा है आपके पास 4000, कहाँ से आ रहा है, इंटरेस्ट से आ रहा है। अभी कैश, अभी यहाँ पैसा आ रहा है मतलब क्या हो रहा है, रिसीव हो रहा है, तो कहाँ पर रिकॉर्ड करना पड़ेगा आपको, रिसीव साइड में रिकॉर्ड करना पड़ेगा। ऐसे करेंगे तो भी चलेगा, वरना अगर आपको ये इजी लग रहा है कि कैश अकाउंट डेबिट साइड है तो आपको कैश अकाउंट के डेबिट साइड में रिकॉर्ड करना पड़ेगा, तो डेबिट साइड में रिकॉर्ड करना पड़ेगा। उससे पहले मैं इसको क्या कर दूं, मार्क कर दूं कि भाई हमारा ट्रांजेक्शन हो गया था। 22 के बाद क्या है, 30 डेट है, डेट लिखूंगा 30। अब कैश अकाउंट में कैश का नाम यूज होगा क्या नहीं, तो अपोजिट में नाम किसका है, इंटरेस्ट का है, तो लिखेंगे टू इंटरेस्ट अकाउंट। नरेशन में क्या लिखेंगे, बीइंग रिसीव इंटरेस्ट, क्या लिखेंगे, बीइंग रिसीव इंटरेस्ट, क्या लिखेंगे, बीइंग रिसीव इंटरेस्ट। कितना हो गया, 4000। अब क्या हो गया, आपका सब कुछ कंप्लीट हो गया, इनफ हो गया, जितने ट्रांजेक्शन थे सब कंप्लीट हो गया। मैंने आपको बोला कि सिंपल कैश बुक में ओनली जितना भी कैश से ट्रांजेक्शन हो रहा है आपको वही रिकॉर्ड करना है, और कुछ रिकॉर्ड करना है क्या, नहीं रिकॉर्ड करना है। जितना कैश था मैंने रिकॉर्ड कर दिया। अगर आपको पैसा आ रहा है तो रिसीव साइड में रिकॉर्ड करेंगे, अगर आप पैसा पे कर रहे हो तो पेमेंट साइड में रिकॉर्ड करेंगे, ऐसा करेंगे तो भी चलेगा, या डेबिट और क्रेडिट करेंगे तो भी चलेगा। अब कैश बुक में कैश के अकाउंट, कैश का नाम यूज कर सकते हो क्या नहीं, तो अपोजिट का नाम यूज करना, जो भी डेबिट क्रेडिट जो अपोजिट रहेगा उसका नाम आपको क्या करना है, यूज करना है, सिंपल। चलो अब क्या करेंगे, टैली करेंगे। तो चलो टैली करेंगे तो सबसे पहले क्या करेंगे, कैलसी ले लेंगे हम लोग।
चलो पहले मैं क्या करूंगा, डेबिट साइड का टैली करता हूँ, डेबिट साइड का टैली करूंगा। तो पहला कितना है वन लाख, वन लाख प्लस कितना है अठारह हज़ार चार सौ, अठारह हज़ार चार सौ प्लस फिर कितना है ten thousand, ten thousand plus फिर कितना है two thousand, two thousand plus, चलिए फिर कितना है पाँच हज़ार, पाँच हज़ार प्लस फिर कितना है चार हज़ार, चार हज़ार। कितना आ रहा है one lakh thirty nine thousand four hundred आ रहा है। कितना आ रहा है one lakh thirty nine thousand four hundred. तो इसको ऊपर लिखना है one lakh thirty nine thousand four hundred लिख दिया मैंने। चलो आपको क्या करना है, क्रेडिट साइड का रिकॉर्ड करना है। तो क्रेडिट साइड पहले क्या है एटी थाउजेंड, तो लिखना है एटी थाउजेंड प्लस फिर कितना है टू थाउजेंड, तो लिखना है two thousand plus two thousand नहीं है सॉरी, हाँ टू थाउजेंड है, प्लस फिर कितना है पंद्रह हज़ार, तो पंद्रह हज़ार पर भी क्या करना है ऐड करना है आपको। फिर कितना है फाइव थाउजेंड है, फाइव थाउजेंड भी क्या करना है आपको ऐड करना है, सिंपल है। फिर कितना है आपको टेन थाउजेंड, फिर आपका टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड भी क्या करना है आपको रिकॉर्ड करना है। फिर कितना है आपका फोर थाउजेंड, फोर थाउजेंड भी क्या करना है आपको रिकॉर्ड करना है। फिर कितना है सिक्स थाउजेंड, सिक्स थाउजेंड भी आपको क्या करना है रिकॉर्ड करना है, सिंपल है। एक मिनट, हाँ यहाँ पे मैंने कुछ रिकॉर्ड नहीं किया, सॉरी, हाँ एक मिनट, क्या नहीं रिकॉर्ड किया मैंने, सॉरी। हाँ सक्सेना अकाउंट मैंने कितना रिकॉर्ड किया है दस हज़ार किया है, यहाँ के जो कि एट्टी थाउजेंड आएगा, तो मैंने ये रॉन्ग किया है, तो इसको मैं क्या करूँ करेक्शन कर दूँ, जो मैंने अमाउंट रॉन्ग लिखा है तो यहाँ पे क्या कर दूँ एट्टी थाउजेंड कर दूँ, ठीक है। तभी तो मेरा कुछ रॉन्ग हो रहा था। चलिए अभी क्या करेंगे, वापस अपने को कैलसी करना पड़ेगा, वापस अपने को क्या करना पड़ेगा ऐड करना पड़ेगा। तो पहला कितना है वन लाख डेबिट साइड का वन लाख प्लस फिर कितना है अठारह हज़ार चार सौ प्लस फिर कितना है eighty thousand, eighty thousand plus फिर कितना है two thousand, two thousand plus फिर कितना है देखिए फाइव थाउजेंड प्लस फिर कितना है फोर थाउजेंड, फोर थाउजेंड कितना है two lakh nine thousand four hundred. तो सॉरी आपको ये अमाउंट नहीं आएगा, तो ये अमाउंट आपको रफ करना है। आपको क्या अमाउंट आएगा two lakh, two lakh nine thousand four hundred, simple है। चलो अभी आपको क्या करना पड़ेगा, क्रेडिट साइड का आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। तो चलो एट्टी थाउजेंड, पहला है एट्टी थाउजेंड प्लस फिर कितना है टू थाउजेंड, टू थाउजेंड प्लस फिर कितना है पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार प्लस फिर कितना है फाइव थाउजेंड, फाइव थाउजेंड प्लस फिर कितना है टेन थाउजेंड।
टेन थाउजेंड प्लस फिर कितना है फोर थाउजेंड प्लस कितना है सिक्स थाउजेंड, कितना आ गया एक लाख बाईस हजार। तो यहाँ पे लिखना है एक लाख बाईस हजार। तो बड़ा अमाउंट कौन सा है भाई, ये वाला बड़ा अमाउंट है, टू लाख वाला बड़ा अमाउंट है। तो दोनों तरफ कितना आ जाएगा two lakh nine thousand four hundred. इधर भी कितना आ जाएगा two lakh nine thousand four hundred. अब यहाँ पे कितना बैलेंस कम पड़ रहा है, two lakh nine thousand four hundred minus एक लाख बाईस हजार, कितना कम पड़ रहा है eighty seven thousand four hundred कम पड़ रहा है यहाँ पे। जब आप दो लाख नौ हजार में से इसको टैली को पूरा माइनस करोगे एक लाख बाईस हजार, तो कितना कम पड़ रहा है eighty seven thousand four hundred. तो क्या बोलेंगे, बाय बैलेंस कैरी डाउन। कभी कैरी डाउन करेंगे, कौन सा महीना चलता है आपका, जुलाई चल रहा है, जुलाई कितना, जुलाई जुलाई कितने का महीना होता है, इकतीस का होता है। तो थर्टी वन को क्या करेंगे आप लोग, बैलेंस कैरी डाउन कर लेंगे। अब तो थर्टी वन को आपने वहां पे बैलेंस कैरी डाउन किया, वो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ब्रॉड डाउन हो जाएगा। तो ब्रॉड डाउन का डबल मार्क करना पड़ेगा यहाँ पे आपको, फिर लिखना पड़ेगा फर्स्ट क्या होएगा, फर्स्ट जून जुलाई अगस्त, फर्स्ट अगस्त को क्या हो जाएगा, brought down to balance brought down. कितना कैरी किया था आपने, eighty seven thousand four hundred, तो पूरा यहाँ पे क्या हो जाएगा, कैरी हो जाएगा eighty seven thousand four hundred. Simple है, समझ में आया कितना इजी था? तो बहुत इजी था, सब्सिडरी बुक भी बहुत इजी है। अगर आप लोग धीरे धीरे समझ करेंगे। अभी ये क्या हुआ, सिंपल बुक हुआ, अब मैं डबल बुक कराऊंगा, उसके बाद और पीटी कैश बुक कराऊंगा, तो हर एक धीरे धीरे कराऊंगा तो आपको क्या हो जाएगा, इजी हो जाएगा। अब एक ही बार मैं आपको सब कुछ समझा दूंगा तो आप भूल जाओगे और आपके ब्रेन के ऊपर से जाएगा तो डिफिकल्ट हो जाएगा। इसके लिए तब तक के लिए इतना करो, सॉल्व करो और आगे का ट्राई करो, आपसे होता है तो ठीक है, वरना मैं तो कराऊंगा इसे, तो आपको पता ही है। तो तब तक के लिए good bye, take care, lecture on रखना और स्टडी करते रहना। प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब जरूर करना और अपने दोस्तों को शेयर जरूर करना यार, प्लीज़ प्लीज़ रिक्वेस्ट है, हम्बल रिक्वेस्ट। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। नेक्स्ट टाइम लेके अमेजिंग इस तरीके से करेंगे और एंजॉय करेंगे। Okay, bye bye, take care.